हाई अबरीवन वेलकम तू माई चैंनल मून की मम्मी रियर लाइफ रियल हूम आज हम बनाएंगे डोसा सिंपल डोसा मसाला डोसा और घर पर बनाएं मसाला डूसा सिंपल डोसा बहुत आहसान तरीके से और हम बाहर की चीज़ों से बच सकते हैं अपने बच्चों को टेश्टी, मसाला डोसा, सामर डोसा, इडली ये सब खिला कर तो आज हम डोसा बनाएंगे और इसके लिए हमने लिया हैं दो कप चावल राइस और ये राइस मैंने वो ही लिये हैं जो मैं घर में यूज Screrson करती हूं मैंने अलग से कोई Raiस नहीं लिये हैं आप घर में जो भी Raiस यूज करते हैं हैं बनाने के लिए उसी को यूज कर सकते और मैंने उसमें एक कप लिया चना दाल और उड़त दाल तो मैंने चावल और चना दाल को एक साथ भिगो दिया था उड़त दाल को अलग भिगोया था मैं उड़त दाल मुंग दाल हमेशा छिलके वाली यूज़ करती हूं क्योंकि हमें धुली हुई दाल कम यूज़ करने च चावल दौनों का पिसकर, इसी के साथ मेथी दाना को भी मैंने पीस लिया है, मेथी दाना इसमें डाला जाता है, एक तो मेथी बादी को खतम करती है, यानि की डैजेसन में भी कोई प्रॉबलम नहीं होती है, उरत दाल और चावल से, दूसरा उसका टेश्ट अच्छा आता ह और मेथी दाना हमारे लिए बहुत फायदे बन भी होती है, तो ये मेरा बेटर तक दस से बारा घंटे के लिए फिरिज में रख दूंगी, और उसके चार-पांच घंटे बाद निकाल कर मैं बाहर रख लोंगी, अब मैं बनाऊंगी डोसा की स्टफिंग के लिए मसाला या अब मैंने डाला इसमें प्याज, अगर आप प्याज खाते हैं तो प्याज डालिए नहीं खाते हैं तो ये अप अफिसनल है, अब मैंने इसमें धनिया पाड़र डाला है, इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, और आलू डालेंगे, ये हम भून लेंगे, और इन सब को मैं स्प्रिंग उयर बेद भी दाल सकते हैं तो भी अच्छा लगता है यह आपके टेस्ट अब मैं आलु और हरी म्रच यहालु हरी मिर्च नहीं खाते तो नहीं डाल लिएथी नहीं बहुता हम जैसे मैंने डाले हैं और ये थोड़ी सी लाल मर्ज इसमें अमचूर पाउडर चाट मसाला पाउडर किचिन की मिसाला मतलब की जो भी मसाले आप खाते हैं मसाला मतलब मसाला इस्टफिंग के लिए जितना टेस्टी चट फटा मसाला त्यार करेंगे उतना ही जाद अच्छा लगेगा अब ये देखिए मसाला तयार है मैं इसमें हरादनिया एड़ कर दूँगी आप चाहें तो करी लिप्स आप चाहें तो इसमें कस्तूरी मेथी भी थोड़े सा क्रिश करके डाल सकती हैं और ये मैंने जो बैटर बनाया था को मैंने फ्रीज में से निकाल कर सुबह रख दिया था बाहर अब ये दुफैर का टाइम है मैं इसको यूज करूंगी और ये देखिए सिंपल डोसा मैंने आपको बनाया हुआ नहीं दिखाया सिर्फ मैं आपको एका कलर दिखा रही हूं कितना गोल्डन और कितना प्यारा कलर आया है अब क्योंकि मेरा एक बेटा दोने तरफ से सिखा हुआ खाता है तो मैं इसलिए इस तरह से आपको दिखा रही हूँ ये बन गया सिंपल डोसा आप इसमें इस्टफिंग ड्राइफ फूरूट की कर सकते हैं पनीर की कर सकते हैं आपके पास घर में कोई भी सूखी सबजी बनी हुई है वो भी कर सकते हैं और नहीं तो ऐसे ही सिंपल चटनी के साथ खा सकते हैं नारियल की चटनी के साथ, मुफली की चटनी के साथ बहुत अच्छा लगता है यह सांभर इसकी रेसिपी मैं पहले ही आपको बता सुकी हूँ और यह है नारियल और मुफली की चटनी तो मैं अब आपको बताऊंगी कि कैसे बनाना है डोसा पहले हमें flame on करने के बाद उस पर आप non stick या simple कोई भी तवा रख सकते हैं उसके बाद हम उसमें हलका सा oil लगाकर पानी डालेंगे और कप्रेसे साफ कर लेंगे उसका हमें तवे का temperature बनाना होता है अगर आप प्याज खाते हैं तो थोड़ा सा प्याज भी उस पर रगड़ सकते हैं उससे मैंने क्या होता है temperature तवे का normal रहता है और मैंने आपको भी यह प्याज का भी दिखाया यानि मैंने आपको दोनों तरीके से बताया है आप जैसा चाहें वैसा कर सकते हैं एक चम्चा बैटर लेंगे और उसको हम इतने प्यार से भूह माधें इस में चम्चा को फैल आने कलिए आपको तोरी मिला MRU ऊस द्रॉश में तरह से मैंने के ला जूश बना हैं इस तरह से बढा थे हैन। यह प्याल शार फोल्ड कर दिया तो यह मैंने दो तरह का बैटर बनाया था और यह जो उपर रखा हुआ है यह सिंपल वाला है तो इस तरह से हम डोसा बना सकते हैं डोसा बनाना बहुत आसान है बस आप डाल को पीसिए पीसने के बाद फिरीज में रख दीजिए फिरीज में से चार-पांच घंटे बाद नि और उसको जब हम चम्चे से भरकर बैटर को देखेंगे उपर से गिराएंगे तो वो रिवन जैसा तूटना चाहिए उसका रिवन जैसा बनना चाहिए तो हमारा बैटर बिल्कुल रेडी होता है और यह तो मैं कभी भी दाल पीस का डारेक्ट भी बना लेती हूं क्योंकि म बाहर निकालीए नमक मिलाईए अच्छे से फैट लीजिए और उसको पतला रखिये ज्यादा गाडा भी नहीं होना चाहिए जतना पतला अप रखेंगे और कोट के रखेंगे उतना ही अच्छा डोसवर बनेगा जितना ज्यादा पुराना हो जाता है दो दिन पुराना, ए अच्छा डोसा बनेगा तो ये डोसा बनाने की मैंने अविधी आपको बताई बहुत ही आसान सरल तरीके से मेरा चैनल आपको कैसा लगता है मैं बहुत मेहनत कर रही हूँ प्लीज मुझे सपोर्ट कीजिए मेरे चैनल को लाइक सेर और सबस्क्राइब कीजिए अगर मेरी इस भजन आध्यत्मिक बातें घरेलो नुस्के के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करती रहे तो फ्रेंड्स ये था डोसा बनाना बहुत सरील तरीके से अब मैं आगे और भी अच्छी रैसिपी लाऊंगे आपके लिए तो मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए अभी तक नहीं किया है तो सब्सक्राइब एक बार ही करते हैं बैल आइकोन प्रेस करनी है जिससे की आने वाले नोटिफिस्केशन आपको मिलते रहें तो ये आपके लिए तैयार है आप लोग भी खाली जिए सांभर डोसा मसाला डोसा सिंपल डोसा साथ में है नारियल और मुफली की चटनी तो फ्रेंड्स जै मता दी और मेरा पूरा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद पांसात मेट का मेरा वीडियो होता है प्लीज पूरा देख लिया कीजिए पता नहीं कौन सी एक टिप्स आपके कभी काम आ जाए जै मता दी फ्रेंड्स त तिल देन बाइ बाइ